आज भी हमारे देश में पूरे जोशोख रोज से ये नेता अंद विश्वास फ्लाने के चक्कर में लगे हुए हैं और ये प्रोजेक्ट नब्बे लाख रुपे का त्यार हुआ अगर नब्बे लाख रुपे लगा के किसी गरीम के घर की च्छत बना दी जाती तो कितना अच्छा होता लेकिन यहाँ पर यह जो इन्होंने स्टैचू लगाया इसके उपर गोर दस दिन के अंदर इसके उपर कबूतर पक्ची यहाँ पर बैठके बीठें करेंगे और इस स्टैचू की ऐसी की तैसी करेंगे यह जिसे बगवान कहते हैं राजा राम चंदर हुए है और उस राम चंदर को बगवान बनाने के चक्कर में इन्होंने नब्बे लाख रुपे लगा दिये इन नेताओं ने अगर नब्बे लाख रुपे किसी बेरुदगार किसी भूखे को देते मगर यहां तो बेरुदगारी दूर नहीं करनी भूखमरी दूर नहीं करनी गरीबी दूर नहीं करनी यहां गरीबों को दूर करने के लिए यह ऐसे स्टैचू लगाएंगे जैसे मोदी ने 35 करोड का लगाया है इन नेताओं के दोवारा ये चीज़ सावित हो चुकी है कि ये लोग अंद विश्वास ज्यादा से ज्यादा फिलाना चाहते हैं कि लोग अंद विश्वास के अंदर अटके रहें और ये लोग नबे नबे लाग रुपे के चक्कर में अपने घर भरते रहें और इसमें साफ है कि ये नबे लाग का प्रोजेक्ट नहीं था और इसमें कहीं नबे लाग लगे हुए नजर नहीं आते मगर यहां पर ये सारा अंद विश्वास फ़लाने की त्यारियां हैं जिसमें हमारे देश के नेता आगे बड़ चर्कर हिसा ले रहे हैं बगवानी मालक क्याट झाल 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 पे लाख बता के इसमें से लाखों रुपे खा लिये होंगे और ये नेता आपको अंद विश्वास में धकेल रहे हैं आप जा रहे हो समझो